दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं चुनार किले की। वही चुनार किला जिस पर देवकीनंदन खत्री जी ने एक मशहूर उपन्यास चंद्रकांता लिखी थी, जिस चंद्रकांता कहानी के बारे में हर कोई जानता है, फिर चाहे वो किताब के जरिए हो या फिर टीवी के जरिए। आज के एपिसोड में हम आपके सामने इसी चुनार किले के कई सारे रहस्य खोलने वाले हैं। यहाँ के कई सारे मिस्टीरियस और हैरान कर देने वाले स्ट्रक्चर और उस जीवंत समाधि को भी दिखाने वाले हैं जिसको ना तोड़ने के आदेश खुद औरंगजेब ने दिए थे। Uttar Pradesh के मिर्जापुर से करीब 35 किलोमीटर दूर गंगा नदी के किनारे बसे इस किले पर शासन करने वाले शासकों का बड़ा लंबा इतिहास रहा है। ये किला स्ट्रेटेजिकली और जियोग्राफिकली काफी महत्वपूर्ण जगह पर था। उस समय इस किले को बंगाल और बिहार के गेट के तौर पर भी देखते थे, इसलिए इस किले को जीतना शान की बात होती थी। इस किले पर महाभारत काल के सम्राट कालयवन से लेकर पराक्रमी सम्राट विक्रमादित्य, सम्राट पृथ्वीराज चौहान, अकबर और शेर शाह सूरी जैसे शासकों ने भी शासन किया है। तो चलिए जानते हैं इस किले की ऐसी बातें जिनके बारे में ज्यादा पता नहीं है। और आखिरी पॉइंट में मैं आपको इस किले का वो कोना दिखाने वाला हूँ जिस कोने ने हजारों लोगों की जान ली थी। ये किला इतना पुराना है कि इसे बनवाया किसने था इसकी जानकारी भी किसी को नहीं है, लेकिन एक प्रचलित कहानी के अनुसार राजा विक्रमादित्य के भाई राजा भृतहरि अपनी महल की सारी चकाचौंध छोड़कर इस पहाड़ी पर साधना करने के लिए आए थे। उनके भाई राजा विक्रमादित्य के लाख समझाने के बावजूद भी वो इस पहाड़ी से वापस अपने महल नहीं लौटे। तब राजा विक्रमादित्य ने अपने भाई के लिए इस पहाड़ के चारों ओर जो दीवारें दिखाई देती है वो बनाई थी। इस किले के बनने को लेकर एक और कहानी बताई जाती है जो भगवान विष्णु से जुड़ी है। कहते हैं कि द्वापर युग में उन्होंने जब वामन अवतार लिया था तो उन्होंने राजा बलि से तीन पग जमीन मांगी थी। तो उस दौरान जब उन्होंने अपना पहला पैर रखा था तो वो इसी जगह पर रखा था। इस किले को जब हम ऊपर से देखते हैं तो ये किला हमें एक पैर के आकार का दिखाई देता है। इस किले में कई सारे खूबसूरत महल है। उसमें से एक खूबसूरत महल है जिसे सोनवा मंडप कहा जाता है। अब इस मंडप का जो नाम है सोनवा मंडप, उस नाम के पीछे की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। इस मंडप की दीवारों पर सोने की प्लेट लगी हुई थी, जिसकी वजह से इस मंडप को सोनवा मंडप नाम पड़ा। इस मंडप के गेट पर जो आप छोटे-छोटे होल देख रहे हो, इन होल्स में उस समय हीरे जड़े होते थे। जब बाद में ये किला अंग्रेजों के हाथ लगा तो उन्होंने यहाँ के सारे हीरो को निकलवा दिया। औरंगजेब का एक काफी मशहूर किस्सा भी इस किले के साथ जुड़ा है। इस किले के अंदर श्री राजयोगी भृतहरि नाथ जी का जीवंत समाधि मंदिर है। बताया जाता है कि जब औरंगजेब ने इस किले को जीता और जब वो इस समाधि के पास पहुंचा तो उसने इस समाधि को हानि पहुंचाने की कोशिश की, उसे तोड़ने की कोशिश की, तब उस वक्त उसे कुछ ऐसा दैवीय शक्ति का अनुभव हुआ कि उसने इस समाधि को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाया। और तो और यहाँ पर उसने एक फारसी भाषा में एक आदेश भी लिखवाया कि कोई भी इस समाधि को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और जो कोई भी यहाँ पर आएगा वो इस समाधि की इज्जत करेगा। अब इस कहानी पर मेरी राय थोड़ी अलग है। औरंगजेब जैसा एक क्रूर आदमी जिसने भारत के कई मंदिर तोड़े थे, कई हजारों निर्दोष लोगों को मौत के घाट उतारा था, वो सिर्फ कोई एक समाधि या फिर एक मंदिर को प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा कोई आदेश क्यों निकालेगा? और अगर यहाँ पर उसका हृदय परिवर्तन सच में हुआ होगा तो उसके बाद से उसके मरने तक का इतिहास शायद कुछ अलग होता। और ये मेरी राय है, तो जरूरी नहीं कि आप मेरे विचारों से सहमत हो। तो यहाँ पर ये जो औरंगजेब की घटना बताई जाती है उसके बारे में आपके विचार क्या है, आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। इसी किले के सोनवा मंडप के पास दिखाई देता है एक जेल जो अंग्रेजों ने उनके समय पर बनाई थी, और यहाँ पर एक काल कोठरी भी है जिसे हारे हुए राजाओं को बंदी बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। इन काल कोठरियों को शेरशाह सूरी के समय बनवाया गया था। अभी फिलहाल तो इस काल कोठरी के ऊपर जो गेट है वो बंद है, लेकिन ये काल कोठरी अंदर से कितनी बड़ी है इसका अंदाजा आप इन गोल छेदों से लगा लीजिए। यहाँ पर जितनी भी दूर तक ये गोल छेद आपको दिखाई दे रहे हैं, इनके नीचे ये पूरी काल कोठरियां बनी है और उन काल कोठरियों के अंदर सूरज की रोशनी और थोड़ी बहुत हवा जाने के लिए इन गोल खिड़कियों को बनाया गया था। इस किले से एक और किस्सा जुड़ा है खजाने का, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इस किले पर कई सारे राजाओं का राज रहा है। यहाँ तक कि यह किला कुछ सालों तक अंग्रेजों के भी अधीन रहा था। तो इस किले में खजाना दबा होगा भी तो कोई सरप्राइज करने वाली बात नहीं है। और यह भी हो सकता है कि उस दबे हुए खजाने को अंग्रेजों ने अपने समय में बाहर निकाल लिया होगा और वो उसे लूटकर इंग्लैंड ले गए होंगे। इस किले में कई सारे कुएं हैं, जिसमें से एक कुआं है जिसे मौत का कुआं कहते हैं, और उसे मौत का कुआं कहने के पीछे का रीजन सिर्फ इसकी बनावट है। मेरे रिसर्च में मुझे यहाँ पर किसी की मौत होने की किसी घटना का उल्लेख नहीं मिला, तो शायद इसका जो डरावना और मिस्टीरियस स्ट्रक्चर है उसी की वजह से इसे मौत का कुआं कहते होंगे। कहते हैं कि रानी अपनी पालकी में सवार होकर 50 से 60 सीढ़ियां नीचे उतरकर इस कुएं में नहाने के लिए आया करती थी, और उस वक्त इन ऊपर दिख रही बड़ी-बड़ी खिड़कियों में रानी की सुरक्षा के लिए महिला सैनिक हाथ में तलवार लिए खड़ी रहती थी। और ये रहा इस किले का सबसे खतरनाक कोना, जहां पर कई सारे सैकड़ों गुनहगारों को और बेगुनाहों को मौत के घाट उतारा गया था। मुगलों के समय में इसी जगह पर गुनहगारों को मौत के घाट उतारते थे और उन लोगों को सिर्फ मारते नहीं थे, बल्कि उनको तड़पा तड़पा कर गला काट कर मार दिया जाता था और उन्हें मारने के बाद उनकी बॉडी को सीधा नदी में फेंक दिया जाता था। बाद में जब ये किला अंग्रेजों के हाथ में आया तो उन्होंने इस कमरे का रूपांतर फांसी घर में किया और फिर उन्होंने यहाँ पर गुनहगारों को फॉर्मल तरीके से फांसी देना शुरू किया था। तो दोस्तों, ये था चुनार का वो किला जिस पर मशहूर उपन्यास चंद्रकांता लिखी गई थी, जिस पर आगे चलकर एक मशहूर टीवी सीरियल भी बना। और उस सीरियल के साथ अगर आपकी कोई बचपन की याद जुड़ी होगी तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइए और मुझे ये भी बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करिए। मैं हूं सुमित और मैं मिलता हूं आपसे अगले एपिसोड में।